अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और यह मैगी है जश्ट इसमें पानी डाला गया है और इसे उबाल दिया गया है इसमें और कुछ नहीं डाला गया है और यह मेरे बेटे ने बनाया है उनको ही खाना था मुझे तो खाना है नहीं मैगी और यह मैंने सुबह सुबह मसीन लगा दिया था चादर थो इन मुझे दोने के लिए और इनके ड्रेस थे तो मैंने लगा दिया और अब मैं आ गई हूँ अपने लिए ब्रेकफर्स्ट बनाने के लिए इससे पहले मैंने बहुत सारे अपने लिए काम किये अगरम पाने प्या जो कि आप लोग जानते ही हो तो उसके बाद मैं करती हूँ ब्रेकफर्स्ट तो ब्रेकफर्स्ट में मैं आज करूंगी मल्ट बहुत खाल है प्राठे और खीर और मैंने एक साल से डाइट बंद करके रखा हुआ अन्य आ अन्य च्छह्кі कीना है cui मेरे मार्ज मैंने शाल मेसरि आrid मेरी होतेश हैं अब स्टॉप लगा दिया है कि बस करो अब थोड़ा रूटीन में आ जाते हैं तो बहुत खाली प्राठेवराठे थोड़ा टाइट कर लेते हैं तो मेरे ब्रेड बन चुके हैं और अब मैं थोड़ा सरसोक और डाला है और इसमें मैं वन एक फोड़ के डाल दूँगी इसमे उनका पेपर आएगा और दूसरे में उनको कैमरा ओन करना पड़ता है तो इसलिए मैंने सुझा जली जल्दी बना लेती हूं और इदर मैं उनको ड्रेस देने के लिए आ गई हूं तो यह ड्रेस थोड़े छोटे हो चुके हैं तो बस एक्जाम के टाइम पर ही उनको निका जाल दिया और उसे बोला कि आकर देख लो और ले लो कि उनके ड्रेस छोटे हो चुके हैं अब इसकूल खुलेंगे तो हमें ड्रेस भी उनका बनवाना पड़ेगा और यहां के स्कूल हम जब से यहां आए हैं एक दिन भी बच्छे स्कूल गया ही नहीं क्योंकि लॉकडाउन हुई चल रहे हैं और इसकूल खुला हा ही नहीं तो ड्रेस का भी पता नहीं है कि कैसा ड्रेस है कलर का थोड़ा सा प्रॉब्लम होने लगता है तो इसलिए हमने ड्रेस नहीं बनवाया है अब जब स्कूल खुलेंगे तो हमें पता चलेगा तो फिर हम इनका ड्रेस बनवाएंगे और ब्रेकफस्ट देखिए मेरी हो गई है त चला गया है अपना पेपर देने के लिए तो मैं मिलती हूं आप लोगों से दुपहर को तो लंज का टाइम हो गया है और मैं जैसे ही सावर लेकर आई बच्चों मेरे बेटे का फेपर खतम हो चुका था और बच्चों ने बोला कि हमें तर्बूज खाना है ये कल ही आए थी तो तर्बूज लेकर आये थे तो घर में अगर तर्बूज आ जाए तो बच्चे परसान होने लगते हैं कि जल्दी देदो कि यही फ्रूट है जिसे देखकर वह बहुत खुश होते हैं खासकर मेरा बेटा क्यूंकि बेटी तो मेरी सारी फ्रूट खा लेते हैं और बनाना जो होता है थोड़े से भी दाग हो तो बच्चे खाते नहीं है बिल्कूल एकदम सुन्दर सा बनाना हो वही खाएंगे वह और यह देखिए कितने तेजी से दोड़ के राई जब मैंने बुला कि काट दिया है मैंने ले जाओ यह तब से परसान करते हैं मैंने बुला नहा क पड़े हुए हैं उसको भी मैंने नहीं लगाया तो पहले हम खालेंगे तर्बूज उसके बाद हम लगाएंगे बर्दन और उसके बाद मैं बनाओंगी लंज क्याक पतूप अखर लगाएंगे तर्बूध लगाएंगे उसको म critically प्याजरी हैं यवपोतीटबंगे उसके लदो मजला आजten इमसे बाद पके दो पके डोदीग के बनागjutर नहीं के टग critically ब़ichtig ब़या हैं मैंने ब्लूब मुझे सबजी कट कर लिया जो की है आलो सिम्बला मेर्ज बैंस गाजर और फूल वोवी तो आज मैं बनाने जारी हूं मिक्स वेज और डिल यह सारी सबजी या लेकर आए थी इसलिए कि मुझे मिक्स वेज बनाना है और इसको मैं बनाएंगी इसे ना हम थोड़ा सा स्पेसल तरीके से बनाएंगे मिक्स वेच तो हम ऐसे सिंपल भी बना लेते हैं कई तरीके होते हैं उसको बनाने के पर जब हम कोई स्पेसल दिन में बनाते हैं तो स्पेसल तरीके से बनाते हैं पर आज कोई स्पेसल दिन है न लेंगे इसको अच्छी तरह से मिंस पूरा तल लेंगे इसको और इसी तरह से बारी-बारी हम सारे सब्सजियों को तरेंगे को बी- आलू है और जटने भी सब्सजिया मैंने लिया है गाजर सिम्ला मिर्च और बिंस थोड़े थोड़े हैं इसलिए हम उसे एक ही साथ फ्राइ करेंगे अगर वो भी जादा होते ना तो उसे भी मैं अलग-अलग ही करती तो ये सबजी सादियों में सादियों में तो नहीं बोल सकते हैं पर बड़े पाटी में या आपके घर में कुछ स्पेसल हो तो आप इस तरीके से बना सकते हो ट्राइ कर सकते हो या हमारे घर में कोई गेस्ट आ जाए तो उसे हम इस तरीके से बना सकते हैं सादा सिंपल तरीका ये है बोलने का कि हम कोई स्पेसल दीन में इसे बनाए और स्पेसल तरीके से बनाए तो यह है थोड़ा फेशल वाला तरीका हमारा मिनस मेरा हमारा दी है मैं आशे ही बनाती हूँ गोबी सेम्ला मिर्स गाजर और आजार बिंस को मैं एक ही साथ फ्राइं तो फ्राइं किया है क्योंकि स्थोड़े से हें अगर यह भी ज्यादा quantity में रहते तो इसे भी मैं अलग-अलग फ्राइब करती और मेरे पास पनीर नहीं था वरना मैं इसमें पनीर भी डालती और उसके बाद मैंने थोड़ा सा सरसो का ओयल डाला है और उसमें जीरा हिंग डाल दिया है और पेश्ट कम मैंने पेश्ट बनाय और इसे भी अच्छी तरह से पका लेंगे और इसे अच्छी तरह से पकाने के बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेश्ट और टमाटर के पेश्ट को भी अच्छी तरह से पका लेंगे और उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से चलाते हुए भूनेंगे अच्छी तरह स तो mix wage में थोड़ा सा जादा ही जाता है tomato ketchup तो इसे हम अची तरह से चला लेंगे 2-3 मिनाड़ तक अची तरह से भुनने के बाद हम इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी और कसूरी मेथी डालने के बाद हम तूरंत ही डाल देंगे इसमें हमारी सबजियां जो कि हमने तलके रखी है इसमें आप जो सबजी खाते हो वो इसमें आइड कर सकते हो जो नहीं खाते हो उसे आप हटा सकते हो स्किप कर सकते हो इस सबजी उको डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से चला चला कर और पकाएंगे जब तक हमारी सबजिया नीचे से लटकने ना लगे और ऐसे सबजिया हमारी पक ही गई है अगर थोड़ी बहुत कसर रहे गई है तो वो हमारी इस टाइम पक जाएंगी और अगर ना पके तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं सब्जियों को पकाने के लिए और अगर आपकी सब्जिया पक जाए तो आप ऐसे ही उतार सकते हो पर मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा पानी ताकि हमारी सब्जी और मसाले अच्छी तरह से मिल जाए अच्छी तरह से उसमें कोटिंग हो जाए और हलका सा ही पानी डाला है मैंने ज्यादा नहीं डाला है तो देखिए ये सूख गई है सूखी ही सब्जी बनाऊंगी मैं तो मेरी सब्जी हो गई है सब्जी के साथ मैंने बनाया है दाल रोटी और चावल और मेरे बेटे का कहना था कि इस सब्जी के साथ हमें पूरिया चाहिए पर मैंने पूरिया नहीं बनाई और मैंने अपने लिए कुछ और बनाया है मैं यह नहीं खाऊंगी तो यह देखे यह है मेरी चावल थोड़ा सा खाएंगे husband जी भी तो खाएंगे नहीं चावल और ये देखे मैं फिर से आप लोगं को सब्जिया दिखा रही हू तो ये देखेए ये है डाल वाली दलिया तो ये खाऊंगी मैं इसमें मैं सिर्फ डालूंगी एक चमच घी और कुछ नहीं डालूंगी और जो भी डालना था मैं डाल चुकी हूँ तो ये है मेरी हैजबन की थाली और मेरी तो आप लोगों ने देखी ली तो अब हो गई है साम और मैंने ले लिया है इविनिंग स्नाग मैंने लिया है वन अपल और टूराज कै रस्क नहीं लेनी चाहिए थे मुझे पर मैंने लिया है अब धीरे दीरे ही च्छुटेंगे और ग्रेंठी लिया है मैंने आज तो मैं ये खाने के बाद चलिए जाओंगी वॉकिंग पर तो चलिए मैं अपना इविनिंग इसनाग इंजॉय कर लेती हूँ चलते हैं हम थोड़ा वॉकिंग करके आते हैं और बीटी मेरी आ गई है दर्वाजा बन कर लेती है हुआ है यह नहीं गया तक खेले और ने पती देव देखिया अज पर प्रत पूरा घ्रास काट दिया है अप लोग आवाज आ रही होगी और शाम हो गई है और मैंने अपना मास्क ले लिया है तो उंगली की चोट की वज़ा से मैं नहीं जा रही थी पर अब चाना पड़ेगा और यह देखिये मेरी चोट तो अब थोड़े ठीक हो गया है तो मैंने पच्टी निकाल दिया है तो अब मैं जा रही हूँ तो चलिए मैं वाकिं करके अब भी जो आप लोग आवाज सुन रहे थे ना वह मोर के थे और देखिए सारे लोग कितने सारे लोग आज पार्ग में हैं और बहुत सारे लोग यहां साम को वाकिंग करते हैं हूँ निया था गैडिए तौल मैं बच्चो को ना पढ़ाने बैठा करें और गई थी वाकिंग मेरा वाकिंग करने का जादा मन नहीं कर रहा था उनके व बिना मुझे लगा कि बच्चे घर पर अकेले ही हैं और मैं वाकिंग करती मैं वाकिंग कर खाय रहा था और अब में आ गई हूँ अपना डिनर करने के लिए तो डिनर में मैं वहीं खाऊंगे चो मैं दोपहर में मैंने बनाया था लंगी टूड़ा जाधा बन गया था तो मैंने उसे ही आधह को दिया तो इसको ने और खालूंगे इसको ही और इसमें मैं बस एक चमच घी डालूंगी और कुछ नहीं डालूंगे बच्चों के जब पेपर होना तो इन से ज़्यादा टेंसन हमें होने लगता है और मुझे तो खास कर वोता है मैं किसी भी चीज के एक्स्ट्रा ही टेंसन लेने लगते हूं जब यह फ्री हो जाते है ना तो इन से ज़्यादा खुसी मुझे होती है कि चलो बच्चे फाइनली अब थोड़ा से फ्री हो गया है और हमारे भी जब पेपर होते थे तो मुझे ऐसे ही एक दुमैना पहले से ही मुझे टेंसन होने लगता था और जब हमारे पेपर खतम हो जाती थे इतनी खुसी होती थी कि अब फाइनली हम नए क्लास में जाएंगे और नए बुक मिलेंगे हमें और यहां हमारा थोड़ा मेरा हम पट्टी हो रहा है क्योंकि चोट खुले हैं तो चोट लग जाती है तो दर्द होता है इसलिए मैंने बहुत पट्टी लगा दो तो ही सही रहेंगे और अब थोड़ा ठीक हो चुका है थोड़ा नहीं जादा यह ठीक हो चुका थोड़े बहुत बस है कर रात में सोनी से पहले मैं लूँगी एक ग्लास दूद इसमें कुछ भी नहीं डालूंगी नव सुगर नो गुड ऐसे ही मैं लेती हूं क्या हो रहा है किस लिए नहाने के लिए स्विमिंग पूल अच्छा और कुछ नहीं मिला ढूंडने के लिए अब गर्मी के दिन अभी गया है चलिए तो मैं अपने वीडियो का भी एंड करती हूँ अगर आप लोग को मेरे यह ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक से सब्सक्राइब और प्लीज कमेंट करके जाएगा के बाइग गुट नाइट